हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Rina Biradar और आप देख रहे हो ghar ka khana। और घर के खाने में आज हम बनाएंगे बिल्कुल मार्केट जैसे मलाईदार mango ice cream घर पर। बहुत आसान तरीका है इसे बनाने का, तो चलिए फिर देखते हैं इसकी रेसिपी। तो मैंने यहाँ पे ले लिया है इस तरह का एक आम और इस आम से बनाएंगे हम इसका जूस। सबसे पहले इस तरह से इसे कट कर लेते हैं और इसका पूरा पल्प हम निकाल लेते हैं। जब तक मैं ये काम कर रही हूँ तब तक आप एक काम करिएगा, अगर अभी तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ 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 सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो यहाँ पे मैंने इसका सारा पल्प निकाल लिया है स्पून की मदद से। इस तरह से निकालना है, बहुत आसान तरीका है इसे निकालने का। और इसे हम पीस लेते हैं बिना पानी के, इसमें एक बूंद भी हमें पानी नहीं डालना है। तो मैंने यहाँ पे पूरा पल्प निकाल लिया है। अब इसमें डाल देते हैं चीनी। मैंने यहाँ पे इसमें पाँच चम्मच चीनी डाल दी है, अगर आप चाहो तो ज़्यादा भी चीनी डाल सकते हो। अब हम इसे बिना पानी के पीस लेते हैं। इसमें पानी इसलिए नहीं डालना है क्योंकि अगर हमने इसमें पानी डाला तो हमारे आइसक्रीम में क्रिस्टल जम जाएंगे और आइसक्रीम हमारी मलाईदार नहीं बनेगी। इसलिए याद रखें कि इसमें बिल्कुल भी एक बूंद भी पानी का यूज़ ना करें। अब इसे निकाल लेते हैं एक बाउल में। एकदम गाढ़ा जूस मैंने यहाँ पे बना लिया है इसका और इसे मैंने निकाल लिया है एक बाउल में और इसे रख देते हैं साइड में। ये एक प्रोसेस हमारी हो चुकी है। आप देख सकते हो इसका जूस मैंने कितना गाढ़ा बनाया है। अगर इस तरह का जूस आपका भी हो तो एकदम मलाईदार आपका आइसक्रीम ज़रूर बनेगा। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। तो मैंने यहाँ पे एक बाउल ले लिया है और इसमें डाल दिया है एक कप मैंने व्हिप्ड क्रीम डाल दिया है। ये व्हिप्ड क्रीम मैंने अमूल का लिया है, आप चाहे तो दूसरे कंपनी का भी यूज़ कर सकते हो। अब हम एक बीटर की मदद से इसे इस तरह से बीट कर लेते हैं। तब तक हमें इसे घुमाना है, ये बीट करना है जब तक ये अच्छे से क्रीम के फॉर्म में ना आए। ये अच्छे से गाढ़ा क्रीम बन चुका है। अब डाल देते हैं इसमें चीनी। मैंने फिर से दो से तीन टेबलस्पून चीनी इसमें डाल दी है, यानी कि चीनी का पाउडर डाल दिया है। अब डाल दिया है मैंने mango का जो हमने बनाया हुआ पल्प। इस पल्प को डालने के बाद फिर से हम इसे बीट कर लेते हैं। इसे भी हमें तब तक बीट करना है जब तक ये फिर से क्रीम के फॉर्म में ना आ जाए। इसे हमें सात से आठ मिनट आराम से लग जाएंगे इस प्रोसेस के लिए। आप देख सकते हो एकदम इसका कलर भी चेंज हो चुका है और ये एकदम गाढ़ा भी बन चुका है, क्रीम के फॉर्म में ये आ चुका है। अब इसे निकाल लेते हैं एक कंटेनर में, जो कि आइसक्रीम का कंटेनर मेरे पास पड़ा हुआ था, उसी में मैं इसे निकालूंगी। आप चाहे तो कौन से भी कंटेनर में जो आपके पास में अवेलेबल है वो आप यूज़ कर सकते हो। तो इस तरह का प्लास्टिक कंटेनर मैंने ले लिया है और इसे डाल दिया है इस प्लास्टिक कंटेनर में।
इसे हम थोड़ा सा टैप कर लेते हैं ताकि ये इक्वल साइज़ में आ जाए। धीरे से हमें इसे टैप करना है इस तरह से और इसके ऊपर इसकी लीड ढककर हम रख देते हैं फ्रीज़र में इसे सेट होने के लिए। दो से तीन घंटा हम इसे इसी तरह से छोड़ देते हैं। दो से तीन घंटा हो चुका है, अच्छे से सेट हो चुका है। अब हम एक स्पून की मदद से इसके छोटे छोटे इस तरह से पीसेस निकालेंगे और इसे थोड़ा सा मेल्ट होने देंगे। मेल्ट होने के बाद फिर से हम इसे बीट करेंगे। ये मेल्ट होने के बाद इसलिए करना है क्योंकि हमें बीटर का यूज़ करना है और बीटर का यूज़ करते वक्त एक बात ध्यान रखनी होगी, अगर ये आपका गाढ़ा हो तो आपका बीटर अच्छे से नहीं चलेगा और बीटर ख़राब होने का भी चांस होता है। इसलिए इसे अच्छे से मेल्ट होने दें और फिर उसमें बीटर घुमाएं। अगर आप ये मिक्सर में बना रहे हो तो कोई बात नहीं, आप थोड़ा सा गाढ़ा रहे तो भी मिक्सर जार यूज़ कर सकते हो। मिक्सर जार में भी ये अच्छे से फ्लफ़ी बनेगा, एकदम क्रीम के फॉर्म में ये आ जाएगा। अगर आप चाहे तो ऐसे भी बना सकते हो, चाहे तो मिक्सर में भी। ये अच्छे से क्रीम के फॉर्म में आ चुका है, इसका कलर आप देख सकते हो बहुत अच्छा आया है। अब फिर से हम इसे डाल देते हैं उसे प्लास्टिक के कंटेनर में। मैंने फिर से इसे आठ से दस मिनट इसमें घुमा लिया था। ये बहुत अच्छे से फ्लफ़ी हो चुका है। इसके बाद में मैंने इसमें डाल दिया है, जो पहले वाला कंटेनर था उसी में मैंने फिर से इसे डाल दिया है। फिर से ऊपर से हम लीड रख देते हैं और इसे सेट होने के लिए पूरी रात भर इसे छोड़ देते हैं। तो अभी सुबह का टाइम है, बहुत अच्छे से ये सेट हो चुका है। आप देख सकते हो ये कितना अच्छा लग रहा है, इसका टेक्सचर, इसका कलर बहुत अच्छा आया है। एकदम क्रीमी क्रीमी ये आइसक्रीम बन चुका है। ये एकदम मार्केट से लाया हुआ आइसक्रीम जैसा लग रहा है। आपको भी यकीन नहीं आएगा कि ये आपने घर पर बनाया है या मार्केट से लाया है। बिल्कुल मार्केट जैसी मलाईदार आइसक्रीम हमारी बनके रेडी है। आप देख सकते हो ना ये कितना क्रीमी क्रीमी बना है, बिल्कुल मार्केट जैसा। तो ये आप बना के आराम से घर में यूज़ कर सकते हो, एंजॉय कर सकते हो। तो ये रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा। अगर ये रेसिपी आपको अच्छी लगी तो जितना हो सके अपने फ्रेंड्स के साथ में इसे शेयर ज़रूर कीजिएगा।
तो मिलते हैं और एक नए रेसिपी के साथ में नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।